हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू आल आज मैं आपके जो वीडियो ने कहा रहा है देखिए किंग ओफ इंफ्रास्रक्चर अगर आप इस शेयर को देखोगे तो इंफ्रास्रक्चर की दुनिया का पेताज बातसा है quarter 3 के नतीजे आज यानि की 22 जैनुवरी को आए हैं और quarter 3 के नतीजे अगर आप देखोगे तो आपका मन जरूर करेगा कि यह शेयर मैं भी खरीदूँगा और सबसे इंपोर्टेंट बात है और सबसे अच्छी बात तो यह है कि शेयर काफी सस्ती प्राइसिंग पर अभी के टाइम पर अवेलेवल है कल की डेट मैं gap up opening देखने को मिल सकते हैं लेकिन अभी भी का कहूंगा अभी एक दो दिन पहले मैंने इसका वीडियो बने आता तो बिलकुर सस्ती प्राइसिंग पर स्टॉक अवेलेवल है अब कल देखते हैं quarter 3 नतीजों का कैसा असर रहता है उससे पहले आज की डेट में हम जानते है quarter 3 के नतीजे कैसे रहे इस टॉक के टेक्निकल और फंडामेंटल को भी जानते है शोटे से वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या मैं बात कर रहा हूं किसी और स्टॉक की नहीं L&T की यानि के लासन और टूब्रो लिमिटेड की जहां पर इंफ्रस्ट्रॉचर का नाम आता है तो L&T सबसे टॉप का शेर और सबका पसंदीधा शेर रहता है और आप देख सकते हैं कि L&T के शेर में आज की डेट में देखें एक लाक एक्क्यासी हजार करोड का माकिट के पर लैशन है बहुत ही जबरदस शेर है प्रॉफिट ग्रोथ सेल्स ग्रोथ बहुत जबरदस है तेकिन इस कंपनी के उपर उधार बहुत है ये बात है उधार बहुत है लेकिन फिर भी मैं खाऊंगा बहुत ही जबरदस शेर जिस प्राइसिंग पर अभी अभी अवेलेवल है बहुत बहुत बहतरीन प्राइसिंग पर अभी अभी अवेलेवल है अब देखिए L&T के शेर को अगर मैं देखू आज की डेट में जो इसका कारोबार रह 49% delivery जरूर देखने को मिली और इस stock को जरा देखें आप यह मैंने अलगलग time frame पे आपको फिर से यह chart दिखा रहा हूं किस तरीके से कितरा awesome monthly chart को आप देखें बिलकुल bottom पे weekly chart के आप देख सकते हैं बिलकुल base पे और even daily chart पे हलका सा positive sentiment जरूर देखने को मिल रहा है और hourly chart पे तो आज बिलकुल एक indecision वाली candle बन रही है यानि कि कल gap of pattern पक्का है भई अब देखते हैं result कब आया आज पांच सवा पांच बजे एक करेब यह result आ है और आज की date जो है आपने देखी कितनी है 22 January 2020 और result को देखना जरा focus करते है result को जरा समझे मैं आको detail में बताने की related numbers है अगर मैं बात करता हूं total income की तो total income कितनी हुई है 36,717 करोर और last year December में यह 34,823 करोर थी तो बढ़िया इजापा मुझे यहाँ पर total income में देखने को मिल रहा है और अगर मैं बात करूं यहाँ पर total income के बाद देखिए expenses भी company के हुए है expenses भी बढ़ते हुए देखने को म में बात करूं profit जो before tax है वो 34,100 करोर से यहाँ से हलका सा कम यहाँ पर देखने को मिला है 32,23 करोर देखने को मिला है लेकिन total income बढ़ती भी देखने को मिला और profit after tax को देखते है कि कि कितना रहा इस quarter में profit after tax काफी important हो जाता और उसके बाद earning per share तो यह देखिए tax की वजह से भ more than 300 करोड का jump यहाँ पर देखने को मिला profit में 300 करोड का jump जो कि अच्छी बात है September quarter में यही नंबर 251 करोड के आप clearly देखिए नंबर को 300 करोड से उपर का jump है 300 करोड से नहीं मैं कहूंगा 340 करोड के आसपास का यह jump impressive jump मुझे देखने को मिल रहा है तो earning per share की तरब नजर डा पैसे का चला गया जो कि अच्छी बात है कावी अच्छी बात है और LNT का share जो कि बिलकुल सस्ती pricing में मिल रहा है वो आपको देखने को मिल रहा है कि किस तरीके से यह share में अच्छा jump यह देखने को मिला है किसमे profit में अब यह देखिए आप clearly revenue को देख सकते हो कि इस साल यह स 2018 वाले December में आपने देखा किस तरीके से profit कम था उससे पहले के December में देख लीजिए लेकिन इस बार का profit का number impressive number मुझे देखने को मिल रहा है और वो number मैंने आपको इसलिए दिखाया यहां पे यह consolidated number है जो मैंने आपको number यहां पे दिखाया net profit for the period कितना आया आया आपने देख है और बहुत ही बहतरीन pricing यहां पर चल रही है और लेकिन अब बात करते है इस टॉक के अगर long term investment के बात की जाए तो मैं जैसा कि देख पार हो कि 2016 के बाद इस टॉक ने जरूर रिटर अच्छा दिया लेकिन यहां पे positional trader के लिए अच्छी कमाई है राधर देन long term trader के लिए आप देख पार हो कि positional trader जैसे ही अपने base के आसपास जाता है यानि कि 1200 के 1300 के range में जाता है तो attractive बाइंग यहां पर होती है आप यह candle देखिए आप यह 7 यानि कि July 2018 फिर उसके बाद आपने यह candle देखिए October 2018 फिर से यह candle बनी है फरवरी 2019 और फिर उसके बाद यह मौका अभी 4-5 महिने पहले जो आया था वो मौका यह था 8-2019 और उसके बाद अभी recently 12-2019 में यह मौका आया दिसंबर में अगर मैं bottom point देखू तो 1262 के आसपास था और अगर आप इस stock में investment करना चाहते हो तो आप देखिए monthly basis पर अगर आप देखे तो आपका जो bottom point है उसको आप देख ल daily chart में मैं देख पा रहा हूँ जिस तरीके से higher lows formation देखने को मिल रही है और मुझे लगता है कही न कहीं यह आज की date में एक बड़ी gap up opening था और उसके बाद बिल्कुल नीचे होके बंद हुआ लेकिन कल की date में जब इस result का असर देखने को बिलेगा तो एक positive sentiment हम देख सकते है और 1350 का जो यह high था इसको पार करेगा तो और भी एक strength देखने को मिल जाएगे stock में तो कहीं न कहीं एक positive sentiment इस stock में आ सकता है लेकिन जो target की बात अगर मैं कहूं तो यादा target नहीं 1450 के आसपास का target एक बढ़िया achievable target यहाँ पे हो सकता है stock के दिये तो कहीं न कहीं last hour में एक positive sentiment जरूर देखने को मिला था आज की date का last hour का candle आप देख सकते हो तो यह सारे detail में आपको इसलिए दिखा रहा हूँ आप इसमें आप देखिए यह तो simple market structure में आपको बता रहा हो आप इसमें अगर आपको simple trend line draw करनी है कुछ भी draw करना आप देख सकते हो लेकिन सबसे important बात ह है कि यह bottom point जो इसको आप कह सकते है कि joints जो है swings के बीच के joints और अभी जो चार्ट आपको देखने को मिल रहा है बिल्कुल swing के बीच के joint पे है और यह candle को आप देखे जो indecision वाली candle थी काफी important candle थी यह 12 9 December के आसपास की candle थी काफी important candle मैं इसको कहूँगा जहां पे इसने 1254 का pricing बना था उसके बाद शेयर ने काफी up-down दिखाया है positive strength जरूर दिखाई है लेकिन overall मैं इसको कहूँगा एक bottom phase बनाने वाला बात मतलब कि bottom मना रहा है यहाँ पे देखे आप clearly देख लिए bottom मना रहा है और इसी तरीका का candle जब last time पे stock ने जंप लिया था जो कि October अगस्त वा 1, 2, 3 इसी kind of pattern यह अभी भी बनाता हुआ और मुझे लग रहा है कि कहीं न कहीं अब ऐसे result के बाद एक positive strength जरूर देखने को मिलेगे और result तो आप नहीं देखा है और L&T के share को खरीदने के लिए पूरी की पूरी line लगी होती है और आज की date में जो बड़ी गिरावट इसमे देखने को मिलता है और कहीं न कहीं मुझे लगता है कि long term perspective से अच्छा है इस stock में अगर आप swing basis पे trade करने की सोचे और swing का जो है वो second half start हो रहा है already first half जो down का था लेकिन अब second half जो है impulse वाला जो positive वाला part है वो start होने वाला है बस इसी result का इंतजार था 22 जन्वरी बाही जन्वरी आ चुकी है लेकिन अगर आप swing trading की perspective से इसमें position बनाने की सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कहीं न कहीं जो मैं फिर से कहूंगा कि 1254 पच्वन के आसपास का ये stop loss आपके mind में जरूर रहना चाहिए क्योंकि अगर हम expect करने कि 1450 पर जाये तो हमें लगता है क 4050 पर नीचे हमको एक stop loss भी यहां पर जरूर रखना चाहिए कि हां ये stop loss इससे नीचे गिरता है तो एक डर का माहौल इसमें जरूर क्रेट होगा एक panic situation आए कि जहां पर लोग निकलने की भी कोशिश करेंगे लेकिन जिस तरीके से मैं weekly candle पर यह 9 December वाले week की candle दिख रहा हू यहां पर जैसे यह share नीचे गया और यहां पर buyers active हो गये और उसी तरीके से similar kind of pattern मैंने यहां पर जो January 1st वाला जो week है वहां पर भी देखने को बला आप देख पा रहे हो कि जिस तरीके से मैंने आपको बताईए August time frame का similar kind of consolidation देखने को मिल रहा है जो कि काफी अच्छी बात है L&T का result हमने देखा infrastructure का बेताज बातसा है और मौका जरूर है investment का और उमीद करता हूँ आपको इवीडियो अच्छा लगा होगा रिजल्टी भी आपको अच्छा लगा होगा एक positive profit after tax मुझे देखने को मिला है वीडियो अच्छा लगा तो share जरूर कीजिए और इस channel पे आपको प्रेस कर लिजिए जिससे आपको notification आती रहेंगे और थैंक यू थैंक यू पर वाच्छिंट वीडियो